नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी NHAI ने वित्त वर्ष 2023-24 में उन्नीस सौ सतासी किलोमीटर के राजमार्गों के मोनेटाइजेशन का लक्ष्य रखा है। मोनेटाइजेशन का मतलब सीधी सी बात है कि उन सड़कों को बेचा जाएगा। टोल, ऑपरेट, ट्रांसफर सिस्टम और इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट के जरिए हाईवे का मोनेटाइजेशन किया जाएगा। इस योजना के तहत राजमार्गों के कुल 30 खंडों का मोनेटाइजेशन होगा, उनके लिए चुने गए हैं। सर, कौन-कौन से खंडों का मोनेटाइजेशन होगा और ये स्थिति आ क्यों गई?
दो तीन आंकड़े समझने की ज़रूरी की ज़रूरत है यहाँ पर। उसके बाद हम देखते हैं कि कौन कौन से खंडों पर बनी हुई सड़कें जो NHAI ने बनाई हैं जिन्हें बेचा जाएगा। पहली चीज़ ये समझना ज़रूरी है कि NHAI पिछले दो साल से से ज़बरदस्त दबाव में है कर्ज को लेकर। करीब करीब जो ताज़ा आंकड़ा हमारे पास है वो 2021-22 का आंकड़ा हमारे पास है, उस हिसाब से शुभम NHAI पर तीन दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए का कर्ज है। आपको याद होगा कि सरकार ने पिछले साल के बजट में NHAI को बाजार से नए कर्ज उठाने से रोक दिया था और पिछले दो साल से भारत में सड़कें बनने की रफ्तार सुस्त और धीमी पड़ी हुई है। NHAI एक डेट ट्रैप की तरफ खिसकती दिख रही है। हालांकि सरकार की तरफ से यह भी कहा गया कि इसको संभालने की कोशिश की जा रही है, पर भारत में सड़क परियोजनाओं के क्रियान्वयन पर इसका असर दिखाई दे रहा है और इसे पूरा करने के लिए, डेट को पूरा करने के लिए NHAI को अपने अपनी सड़कों को टोल ऑपरेट ट्रांसफर के जरिए बनी हुई सड़कों को प्राइवेट सेक्टर को देना पड़ रहा है।
देना पड़ेगा।
इसलिए जो सरकार ने एसेट मॉनेटाइजेशन का प्लान, जिसे आप सरकारी संपत्तियों के निजीकरण का प्लान कह सकते हैं, उसे जो बनाया था, जिसमें 2021-22 से 2024-25 के बीच में NHAI को 6 लाख करोड़ रुपए रुपए का जो प्लान का, का जो सरकार का नेशनल मॉनेटाइजेशन प्लान था, उसमें 1.6 लाख करोड़ रुपए का सबसे बड़ा हिस्सा NHAI की सड़कों का था।
सड़कों का।
यानी 2024 तक कर्ज की जो स्थिति है NHAI को, उसे पूरा करने के लिए 1.6 लाख करोड़ रुपए की बनी हुई सड़कें बेची जाएंगी। इस प्रक्रिया में एक, एक कुछ सड़कों का मॉनेटाइजेशन पिछले साल किया गया है। अब हम आते हैं इस साल के लिए। इस साल सरकार लगभग 1900 किलोमीटर, 2000 किलोमीटर के आसपास की सड़कों की बिक्री करने की तैयारी कर रही है अगले वित्त वर्ष में, ताकि NHAI के पास फंड्स आ सकें, वो कर्ज चुका सके, सड़कें बनाने के लिए संसाधन रह सके। इसमें त्रिची मदुरई का एक स्ट्रेच है 124 किलोमीटर का, दूसरा राजस्थान और गुजरात को जोड़ने वाला एक बारन शिवपुरी का स्ट्रेच है जिसको प्राइवेट सेक्टर को दिया जाएगा, जैतपुर सोमनाथ गुजरात का एक स्ट्रेच है जिसको दिया जाएगा, और हरियाणा में रोहतक बावल का एक स्ट्रेच स्ट्रेच है जिसे प्राइवेट सेक्टर को दिया जाएगा। आमतौर पर एसेट मॉनेटाइजेशन की कोशिशें पिछले साल बहुत निशाने पर नहीं बैठी हैं, लेकिन फिर भी NHAI की जो परिस्थिति है उसमें NHAI की बनी हुई सड़कों को बेचकर NHAI को फंड मिलेगा, तब सड़कों का आगे विकास भी हो आ, किया जा सकेगा और कर्ज भी चुकाए जा सकेंगे।